गुलगुलों के परों में कभी वाज नहीं होता और विखरे लोगों कभी राज नहीं होता सर जुटा कर चलने की आज़ब कुमारी पढ़ गई है उनके सिरों पर कभी ताज नहीं होता जो इस देश प्याजमों लिवासी थे वह आज बिजारे माँदे कि हैंसे पैपरे हैं मागने की हैसी पैसे उनको उन्हें राजपार घ्टा है के तलियोत अगर नहीं ही फर्क है कि तफ़ा दर्गौत अमज़ को बदाना चाहता हूं कि जो लोग सुवे पार्कों में टहले जाते हैं, कम से कम तमान जिस तरे इस देश में साथ आया तंगवादी के रूप में चल नहीं तेदे आप भी, जो तसा के खोतम बुद्ध की, धर्दियां बहुत दूर में ही है, और तसा के खोतम बुद्ध की, जो हम लोग उने हटोटों तबावासाब की लगाई है, कम से कम हम, एक घंडा जो सुवे कार्कों में टेहले जाते हैं, के बुद्ध की बात को सुबह चार गण्टे करें और विचार करें कि बुद्ध कॉंते निया के तमाम विद्वान आज तका के द्रॉत्व बुझ पे रिसर्ष चला है कुछ धाई हिजार वर्स पहले कौन ऐसे बेक्ट थे कौन ऐसे सेंट्पिक बेक्ट थे जिसमें लगातारा रिसर्ष चला उनसे बढ़ा कोई सेंट्पिक नहीं हुआ हम उस्तिजा में जा रहे तो मैंने बताया कि संदुपि एक बावन बेस्राम का लखनों का सिरां सांस्क्रित पुमन में क्रायकम चला उसको सुए उन्होंने पहले यूएंट क्या वहां का क्राफना निप्टाया निप्टाने के बाद तरह हम लोग है जाकि धर्टी प्तल साक इतली आए और यह सहीदों के सांसे प्रोग्राम रखा गया यह बहुत भी अच्छा है अभी हमसे पहले एक वक्ता के रुप में मारे महमाने वहते जी बोले हैं कि उन्होंने कहा था यह किसी साथ ही ने हमारे मेरे देखा हूँ आज एकेट से चलकर के यहां तक तवाम हमार प्रोग्राइब को एक पोटो करने का मैंने को बहुत बहुत साथ गलता हूँ और यह जम्मेदारी समाज की किजी एक डेक्ट की नहीं होती है दोस्तों यह एक डेक्ट की जम्मेदारी को समझ करके जो आज हम जिनके इस देख में राज़ पाट था जिनका धाई हजार्वस पहले पुछा सांडार्ज था इसको चंदुत मोर के राम जैन का हजादा था कि यह देश की आगनों लिवासी थे गधिजारे मांगने की हैंशत पर रेकरे हैं और जो मांगने की हैंशत पर थे उनको राजबात क्दे रखा है उसकी सब्सक्रेम्दिश हमारे मास ये थी कि यह जो भी मादे भंटेंजी बोल रहे थे हम होग फंदी लोग उच्छोटे थे हम क्या करते हैं कि कभी जबी आएं वह अधीत्रा सम्मान ज्यादा कर देते हैं और ज्यादा करने में हम लोगों राजपाट को दे रखा और आज पाटा दे रखा आज जो इस देश के दूशा सकते वाज बिखाजी के तौर पे खड़े हैं मांगने के तौर पे खड़े हैं और सबसे प्रणी बात यह है वो रूने कहरी संदेश में भी कहा कि जो हम प्रोग्राम करते हैं तो कुछ लोग क्यों आपने कपने पहन के चले आते हैं और यह समझ लेते कि दूसरे का प्रोग्राम वह अगर इसको अपनी जुमेरादी नहीं समझोगे जाते समय एक खाम इस संदेश गैंकर ने संदेश की कि जिस भाई ने जिस बीटे ने जिस बुझर्ब ने जिस माताओं ने जिस बेहनों ने इस संदेश को इस प्रोग्राम करत्ष estar जाते समय को पूंच ले कि अगर कुछ घटा हो तो हमारा भी इस मिला लीकी क्योंकि तमाम जिन महामापुर्सों के वह ने फोटो रखी है उन्हाइक यास रहा है उन्होंने अपने पर्वार को चुला है चाहे तफ़ा को गोट अंबुद से हम चले वो एक राजा के बेटे ते उसके बहुत हुनों ने राज़ पाट शोड़ करके सन्यास धारण किया थ अजित्तफ़ गरतां मुद्यक राजा के बेटे थे और राज़ पाट शोड़ करके उन्हों सन्यास धारण किया था आज लोग सन्यास धारण कर रहे हैं फर्ग यही है इसको समझने की जरूरत है अगर इसको आज समझ नहीं पाए तो हम लोग कितना पीछे चले जाने इसकी कल्पना नहीं कर पकते हैं एक कहावत भी कहते हैं कि बुल्बुलों के परों में कभी वाज नहीं होता और बिखरे हुए लोगों का कभी राज नहीं होता सर जुटा कर चलने की आदब तुमारी पढ़ गई है उनके सिरों पे कभ जिल्डी से चलके आंगे समय का उंदा भाव है अभी कई जिगे प्रोग्राम अटेंट करने हैं इसलिए मैं अपनी बात की यहीं सादबात करता हूं जैहीं जैवारत और यहीं की कमेटी से मैं चाहूंगा कि संब्बुलों की है क्योंकि मारे साथ लखनों से चलके आए हैं उन्हीं को सा इसके बात दुमाने की करपा करें यह इंदरा एकन भोग है और बात खुले में उन्दी चोड़ी ही निशनल दस्तक की आपसे गुजारिस है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो निशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन को दवाएं फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं निशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख झाल झाल